मैं आप लोगों के पास अध्याय एक, वर्ग एवं घन सामान्य जानकारी के साथ प्रश्नों का हल लेकर आया हूँ, जिसे बच्चे बहुत ही आसान तरीके से समझकर हल कर सकते हैं। चलिए हम पाठ की ओर चलते
हम प्रश्नावली एक, वर्ग एवं घन पढ़ने जा रहे हैं। तो हम प्रश्नों को हल करने से पहले एक चित्र पर ध्यान देते हैं। जैसे ये चित्र जो दिखाई दे रहा है, इसके हम लोग कहते हैं वर्ग। <coughs> दिखने में एक समान नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मान के चलते हैं कि क्या है, एक वर्ग है। और एक दूसरा चित्र अपने पास ये है, इसे क्या कहते हैं, आयत। ये आयत में होता क्या है कि इसके सम्मुख भुजा मतलब सम्मुख भुजा मतलब ऊपर और नीचे की भुजा क्या होती है, आपस में बराबर होती है। अगर यह है पाँच सेंटीमीटर तो ये भी होगा पाँच सेंटीमीटर। और इसके सम्मुख भुजा है, ये है तीन सेंटीमीटर तो ये भी होगी कितना, तीन सेंटीमीटर। <clears throat> उसी प्रकार ये है आयत, आयत। और जो अपना जो अगला चित्र है ये क्या है, वर्ग है। वर्ग में क्या है, सभी भुजा मतलब इनकी चारों भुजा क्या होगी, समान होंगी। अगर चारों भुजा है पाँच पाँच सेंटीमीटर का तो भी पाँच हो जाएगा, ये भी पाँच हो जाएगा, ये भी पाँच हो जाएगा। इसमें वर्ग में होती होता क्या है कि सभी भुजाएं समान होते हैं। हम इसको एक चित्र के माध्यम से और देखने का सीखने का प्रयास करते हैं। <coughs> जैसे कि अपना चित्र अगला चित्र है, जैसे बनाते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। हमारे <coughs> पास ये चित्र है, इसमें देखिए सभी लाइन में कितना है, पाँच पाँच। जैसे यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, यहाँ भी पाँच लाइन है, एक दो तीन चार पाँच, इधर भी पाँच है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ भी पाँच है, एक दो तीन चार पाँच। <coughs> जिधर से भी गिन रहे हैं ये सभी तरफ से क्या होगी, पाँच होगी। इसमें हम लोग बोल सकते हैं पंक्ति। ये हमारा ये है, इधर जो है ये पंक्ति हो कहलाता है, पंक्ति। पंक्ति भी पाँच है। और ये है स्तंभ, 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 स्तंभ भी क्या है, पाँच है, मतलब ये खड़ी है।
पंक्ति भी पाँच होती है और स्तंभ भी पाँच होती है। मतलब सीधा बोला जाए तो जिधर से भी गिने अपने को पाँच पाँच ही दिखाई देता है। अगर इसमें कोई भी अगर एक बिंदु छूट जाए तो ये वर्ग नहीं होगा। जैसे हम वर्ग को संख्या के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं तो आइए देखते हैं। जैसे एक का वर्ग, एक का वर्ग क्या होगा? एक गुणित एक बराबर एक। <coughs> वर्ग का सीधा सा अर्थ है उसी संख्या को उसी संख्या से गुणा, मतलब समान संख्या का गुणा। तो एक का गुणा किए एक से, एक एकम एक। दो का गुणा करेंगे दो गुणित दो तो कितना होगा? दो दूनी चार। <clears throat> तीन का गुणा करते हैं तीन एकम नहीं, तीन गुणित तीन, तीन तिया नौ। चार का गुणा करते हैं चार गुणित चार, चार चौको सोलह। पाँच का गुणा करेंगे पाँच से, पाँच पच्चे पच्चीस। छः का गुणा करेंगे छः से, छः छक छत्तीस। सात का गुणा करते हैं सात से, सथे सथे उनचास। आठ का गुणा करते हैं आठ से, अठे अठे चौंसठ। नौ का गुणा करेंगे नौ से, नवे नवे इक्यासी। दस का गुणा करेंगे दस से तो हो जाएगा। हम आगे की ओर चलते हैं अब ग्यारह से लेकर बीस तक का। तो ग्यारह का गुणा करेंगे ग्यारह से हो जाएगा एक सौ इक्कीस। बारह का गुणा करते हैं बारह से होता है एक सौ चौवालीस। तेरह का गुणा करते हैं तेरह से होता है एक सौ उनहत्तर। चौदह का गुणा करते हैं चौदह से होता है एक सौ छियानवे। पंद्रह का गुणा करते हैं <coughs> पंद्रह से दो सौ पच्चीस। सोलह का गुणा करते हैं सोलह से होता है दो सौ छप्पन। सत्रह का गुणा करते हैं सत्रह से होता है दो सौ नवासी। अठारह का गुणा करते हैं अठारह से होता है तीन सौ चौबीस। उन्नीस का गुणा करते हैं उन्नीस से होता है तीन सौ इकसठ। और बीस का गुणा करते हैं बीस से हो जाता है चार सौ। <coughs> इसको हम लोग दूसरे रूप में ऐसा भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है दो गुणित दो, तो इसको लिखा जा सकता है एक का वर्ग, इसको वर्ग पढ़ते हैं। जो इसके ऊपर में जो दिया हुआ है एक हो गया एक का वर्ग। इसमें दो बार दिया हुआ तो लिखेंगे यहाँ पे दो का वर्ग, दो का घात दो। इसको पढ़ते हैं तीन का घात दो, ये कितना है? चार का घात दो, ये कितना है? पाँच का घात दो, छः का घात दो, सात का घात दो, आठ का घात दो, नौ का घात दो और ये है दस का घात दो। मतलब इसी को है अंग्रेजी में बोलते हैं वर्ग बोलते हैं और हिंदी में घात। अंग्रेजी में स्क्वायर होता है, वर्ग का मतलब पावर है, मतलब दो बार गुणा है, घात दिया हुआ है। इसी प्रकार हम लोग इसको भी कर लेंगे, इसको आप लोग करने का प्रयास करेंगे। इसको हम <clears throat> गुणा के माध्यम से भी दिखा सकते हैं। जैसे किसी संख्या को अगर निकालना है तो गुणा कैसे करते हैं, यहाँ लिख दिया तो समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन जैसे अपने को निकालना है बारह का, तो बारह का गुणा करेंगे बारह से, दो दूनी चार, दो एकम दो, फिर इसका करेंगे दहाई अंक से, इसलिए यहाँ दहाई अंक के नीचे लिखेंगे यहाँ पे दो एकम दो, एक एकम एक, ये हो गया चार, ये चार, दो दो चार और ये एक। <coughs> हमारे पास आया था बारह का वर्ग बराबर एक सौ चौवालीस। एक अन्य विधि भी है जो इससे भी सरल है, और एक बार अगर समझ जाएं तो इसमें अपने को गुणा करने का झंझट नहीं है। एक मैं उस विधि को भी बताने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे क्या करना है, बारह का गुणा करेंगे बारह से, तो यहाँ क्या करेंगे हम लोग, जो दहा इकाई अंक जो है इस इकाई अंक को क्या करेंगे, निकाल देंगे। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है बारह, तो लिखा दिया हुआ है तो यहाँ पे लिखेंगे बारह ऋण दो, तो कितना बचा अपने पास दस। और जो संख्या लिख किए थे यहाँ पे दो जो निकाले थे, इस दो को यहाँ पे क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो कितना हो जाएगा बारह धन दो बराबर कितना हो गया चौदह। अब ये चौदह और बारह का दस का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाता है दस गुणित चौदह बराबर एक सौ चालीस, जो एक सौ चालीस हुआ। <coughs> अब अपने पास जो है इकाई इकाई का गुणा है, इस इकाई इकाई को गुणा कर देंगे दो दूनी चार, तो हो गया यहाँ पे चार, तो इसको जोड़ दिए तो ये कितना हो जाएगा चार, ये हो गया चार और ये एक। एक अन्य विधि के माध्यम से भी हम लोग वर्ग निकाल सकते हैं। और इसमें एक देखने का प्रयास करते हैं, जैसे सम संख्याओं का वर्ग, सम संख्या का वर्ग, सम संख्या का वर्ग दिया हुआ है। <coughs> जैसे अपने पास सम संख्या है, क्या क्या सम संख्या है, जैसे कि ये दो है, चार है, छः है, आठ है और ये दस।
बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस। थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं <coughs> कि सम संख्या का जो वर्ग है तो इकाई में क्या आता है। तो सम संख्या के वर्ग के <coughs> इकाई में क्या आता है? चार। तो हम लिख सकते हैं सम संख्या की इकाई में क्या आता है? चार, छः, चार दिया हुआ रिपीट नहीं करते हैं, जीरो। तो लिख सकते हैं यहाँ पर जीरो में है डबल जीरो। उसके बाद चार भी लिख चुके हैं, छः भी लिख चुके हैं, चार लिख दिए हैं इतना। <coughs> तो हम ये देखते हैं कि सम संख्या का अगर वर्ग निकालते हैं तो इकाई में आता है चार और छः। क्या क्या है एक बार फिर देख लेते हैं। दो का चार है, छः छः, चार, डबल जीरो, चार, छः छः, चार। मतलब सम संख्याओं का वर्ग है, दो अंक आता है। इसको अपने को थोड़ा सा दिमाग में याद कर लेने का प्रयास करेंगे कितना है, चार छः डबल जीरो। और विषम संख्याओं का वर्ग, विषम संख्या का वर्ग को भी एक बार देख लेते हैं। जो बचा हुआ है तो इकाई में क्या आता है, एक है, नौ है, पाँच है, उसके बाद एक नौ पाँच, बस तीन तीन अंक है। ये तीन अंक अगर हम लोग याद कर लें तो अपने को आसान होता है। आगे हम पढ़ेंगे प्रश्न में तो दिया हुआ है तो हल करने में अपने को सुविधा होगा, इसलिए इसको मैं बताने का प्रयास कर रहा था कि सम संख्याओं का वर्ग के इकाई में क्या आता है, चार छः डबल जीरो। अगर वर्ग होगा तो उसके अंक में जो जीरो होगा, जीरो होगा हमेशा जोड़ा में, जोड़ा संख्या के रूप में, सिंगल जीरो कभी नहीं होगा। <coughs> अगर जीरो होगा तो होगा दो जीरो, चार जीरो या छः जीरो। तीन जीरो नहीं हो सकता है, पाँच जीरो नहीं हो सकता है या सात जीरो नहीं होगा। अगर जीरो होगा तो कितना होगा, दो जीरो, चार जीरो, छः जीरो। अब विषम संख्याओं का वर्ग में क्या होगा, इकाई में क्या आएगा, एक नौ पाँच। मतलब हम संख्याओं को देख के बता सकते हैं कि ये संख्या वर्ग है अथवा नहीं। हमको आगे जब प्रश्नावली हल करेंगे तो ये चीज़ आएगी, इसलिए मैं इसको बेसिक जानकारी बताने का प्रयास कर रहा था। और इसको अपने को जानना भी चाहिए।
अब मैं आप लोगों को वर्ग संख्या से संबंधित कुछ जानकारी बताने जा रहा हूँ, जिसे ध्यान देंगे आप सभी। जैसे इसमें सामान्य जानकारी क्या है कि कोई भी वर्ग संख्या है, जैसे अगर भाग देना है अपने को तो दो से कौन भाग जाएगा, तो यहाँ पर लिख सकते हैं दो से विभाज्य, विभाज्य, दो से विभाज्य, दो से विभाज्य। जिस संख्या के इकाई में क्या होगी, इकाई, जिस भी संख्या की इकाई में क्या होगा, शून्य होगा, दो, चार, छः, आठ। इसे भी अपने को थोड़ा सा अभ्यास करना पड़ेगा। ये पांच संख्या है, शून्य, दो, चार, छः, आठ। ये दोनों <coughs> पांचों संख्या में से कोई भी अगर होगा तो संख्या क्या होगा, दो से भाग जाएगा। अपने को हम यहाँ पर अधिक नहीं, तीन संख्या के बारे में मैं बताऊंगा आप लोगों को। इस तीनों संख्या में लगभग हम लोग का वर्ग लगभग पूरा पूरा हल हो जाने का प्रयास करता है। अगला दिया हुआ एक तो तीन से विभाज्य, तीन से विभाज्य, विभाज्य मतलब तीन से कौन कौन भाग जाएगा, तो हमको जानने का प्रयास करते हैं तीन कौन से भाग जाता है। तो उसके लिए क्या करते हैं, दी गई संख्याओं, दी गई संख्याओं का योग करते हैं, दी गई संख्याओं का योग करते हैं <coughs> और करने के बाद योग करने के और करने और करने के बाद यदि वह तीन का गुणज गुणज हो तो वह तीन से भाग जाता है। जैसे समझाने का प्रयास कर रहा हूँ मैं आप लोगों को, हम कोई भी संख्या ले लिए, जैसे अपने पास है एक दो एक, अब इसको जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक धन दो धन एक, तो कितना हो जाएगा, एक धन दो, दो अरे नहीं एक और दो तीन, तीन और एक चार, तो चार आया। ये चार जो है अपना तीन का गुणज नहीं है, क्योंकि तीन एकम तीन, तीन दूनी छः हो जाता है। <coughs> अगला कोई भी संख्या ले लिए एक सौ चौवालीस, अब इसको ले लिए एक धन चार धन चार बराबर कितना हो जाएगा? चार चार आठ आठ और एक नौ। अब इसको अगर हम लोग भाग करेंगे तीन से तो तीन से भाग जाएगा, लेकिन उससे पहले ये क्या है? इकाई में ये दो है, तो ये जो दो है ये चार आया है, इकाई में चार है यहाँ भी और यहाँ भी चार है, तो ये दो से ही भाग जाएगा। लेकिन अपने को जांच करना है, मतलब किसी भी संख्या को हल करने से पहले क्या करेंगे? जांच करेंगे। तो जांच करने के लिए हमको इस नियम का उपयोग करना पड़ेगा। मतलब जो भी संख्या दिया रहेगा उसको हम जोड़ लेंगे, जैसे एक चार चार हो गया नौ, ये तीन से भाग जाएगा। उसके बाद है एक सौ उनहत्तर। मैं वर्ग संख्या को एक बार कोशिश कर रहा हूँ समझाने का। इसको जोड़ेंगे एक छः धन <clears throat> नौ, तो कितना हो गया? जोड़ देते हैं नौ और छः पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह और एक सोलह। अब हम तीन का पहाड़ा पढ़ते हैं तो क्या हो रहा है? तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, <coughs> तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अठारह, ये तीन से भाग नहीं जाएगा। अगला और एक कोशिश करते हैं, बाकी आप लोग अभ्यास कर लीजिएगा। एक सौ छियानवे का सेम वही आया, दो सौ पच्चीस, तो कितना हो जाएगा? दो पाँच पाँच और दो, दो धन <coughs> दो धन पाँच बराबर <coughs> नौ। तो ऐसे ही हम लोग जोड़ के अभ्यास करेंगे। अगर इसका जो है संख्या नौ आ जाएगा, जो नौ क्या है? तीन का गुणज है, तो संख्या तीन से क्या होगा? विभाज्य होगा, अन्यथा नहीं होगा। एक तो अपने को है लास्ट है पाँच से, <clears throat> पाँच से विभाज्य, पाँच से विभाज्य, पाँच से विभाज्य <coughs> कौन संख्या है? तो यहाँ पे देखेंगे इकाई, हमको इकाई को ही देखना है। इकाई में यदि क्या हो? शून्य और पाँच हो, इकाई में यदि क्या है? शून्य और क्या है? पाँच है, तो वह क्या होगा? पाँच से पूरा पूरा भाग जाएगा, पूरा पूरा भाग जाएगा। तो हमको <coughs> कैसे चेक करना है? जैसे कोई संख्या है, जैसे लिख दिया एक सौ पाँच, तो हमको ध्यान देना है इकाई को। जैसे यहाँ पे अपना इकाई है, इकाई में कितना है? पाँच, तो इसको हम बोल सकते हैं पाँच से भाग जाएगा। यहाँ लिख दिए एक सौ चौवालीस, इसका इकाई में कितना है? चार, तो इसको आंख बंद करके बोल देंगे कि पाँच से भाग नहीं जाएगा।
दो सौ पच्चीस, जैसे दो सौ पच्चीस दिया है, इकाई में कितना दिया हुआ है यहाँ पे? पाँच, तो पाँच से क्या होगा? भाग जाएगा। शून्य है, इकाई में क्या दिखा? शून्य, तो हम लोग इसको भी बोल सकते हैं कि ये पाँच से भाग जाएगा। मतलब अपने को तीन ठो जानना है, दो से विभाज्य, तीन से विभाज्य और पाँच से विभाज्य। अगर तीनों को बना लेते हैं तो हमको जो है प्रश्नावली एक को हल करने में बहुत ही आसानी होगी। इसलिए मैं आप लोगों को इसे बताने का प्रयास किया। मेरे बताने में हो सकता है थोड़ा सा लंबा लगेगा, लेकिन आप बहुत आसानी से समझ जाएंगे। और एक बार ऐसा बता दूंगा कि दोबारा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बस अभ्यास आप लोग कीजिएगा, हो जाएगा। हम प्रश्नावली एक के प्रश्न दिया हुआ है, निम्न संख्याओं के गुणनखंडों के जोड़े बनाकर बताइए कि ये संख्या पूर्ण वर्ग है अथवा नहीं। तो हमारा पहला सवाल है, दिया है पेज नंबर सात में है एक सौ चौंसठ। तो हम लोग इसको हल करते हैं। तो इसको हल करते हैं, जोड़ा बनाकर जांच करना है कि ये पूर्ण वर्ग है अथवा नहीं। तो यहाँ पर लिखेंगे एक सौ चौंसठ को लिख दिए, गुणनखंड निकालना है। तो मैं पहले आपको बता चुका था कि हमको क्या दिया है एक सौ चौंसठ, तो संख्या की इकाई को देखना है। <coughs> तो इस संख्या की इकाई में क्या दिया हुआ है? चार। चार दिया हुआ है, मतलब ये सम संख्या है। सम संख्या है मतलब ये किससे भाग जाएगा? दो से, इसलिए इसको हम दो से भाग कर दिए, दो। अब उसके बाद भी अगर समझ में नहीं आता है तब हमको क्या करना चाहिए, जो हल कर रहे हैं तो उससे पहले दो का हम लोग पहाड़ा लिख दें। जैसे यहाँ पे लिख देता हूँ दो का दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौको आठ, दो पंचे दस, दो छः बारह, दो सते चौदह, दो अठे सोलह, दो नौ अठारह, दो दाहम बीस। इसमें अपने को <coughs> और आसानी हो जाएगा। क्या आसानी हो जाएगा कि देखते क्या है कि यहाँ पे दो है, दो एक अंक में है और यहाँ पे एक अंक है तो छोटा हो जाता है, इसलिए हम इसको लेंगे जोड़ा में दो अंक। अब देखते हैं यहाँ पे सोलह, तो इस पहाड़ा हम लोग ढूंढने का प्रयास करते हैं कि सोलह है कि नहीं। तो देखते हैं कि ये सोलह अपने पास यहाँ पर है, तो हम लोग सोलह लिख मिल गया अपने को सोलह। तो गिनते हैं कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ बार में आया <clears throat> इसलिए हम लिख देंगे यहाँ पे कितना, आठ। अगला बचा कितना, चार। अब चार को ढूंढते हैं, चार कहाँ पे है, ये दूसरे नंबर पे है, ये ये चार आया, इसलिए फिर यहाँ लिख दिए हम लोग कितने बार में है, एक दो, इसको लिख दिए दो। फिर इसको भाग करना है अपने को। फिर देखते हैं इकाई में क्या है ये, इस इकाई संख्या को ही देखना, इकाई में दो है, दो मतलब क्या है, ये सम संख्या है, सम संख्या मतलब किससे भाग जाएगा ये, दो से। फिर दो से भाग करते हैं हम, फिर देखते हैं दो से बड़ा आठ है तो खुद ढूंढते हैं यहाँ पे आठ मिल रहा है, मिला। कितने बार में है ये? गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ लिख देंगे हम लोग कितना? चार। दो से भाग कर <coughs> इसलिए हम इसको लिखेंगे दो दो एकम दो। तो हमारा सवाल लगभग हल हो चुका है। अब पहाड़ा में हम लोग पढ़ते हैं तो इकतालीस किसी भी पहाड़ा का गुणनखंड नहीं है, इसलिए इकतालीस भाग नहीं जाएगा किसी भी संख्या से, इसलिए इसको हम लोग लिख देंगे लास्ट में इकतालीस से कम इकतालीस। हम ट्राई कर भी सकते हैं, जैसे तीन से अगर भाग करना है, तीन से मैं आप लोगों को क्या बताया था, संख्या को जोड़ना है, तीन और एक क्या हो जाएगा, नहीं चार और एक हो गया पाँच। अब तीन का पहाड़ा पढ़ते हैं तो देखिए पाँच नहीं आता है, इसलिए नहीं जाएगा, इसलिए लिख देंगे यहाँ पे इकतालीस से कम इकतालीस, फिर एक हो गया। तो लिख देंगे यहाँ पे एक सौ चौंसठ बराबर कितना हो जाएगा, दो आया है दो बार, दो गुणित दो गुणित इकतालीस, जोड़ी बनाए, इसका जोड़ी बन गया, इसका नहीं बना, इसलिए लिख देंगे यहाँ पे पूर्ण वर्ग नहीं है। अब आप देखते हैं सवाल दो की ओर चलते हैं। सवाल दो में दिया हुआ है 121। अब 121 को हल करने का प्रयास करते हैं। अब हमारे पास जो भी नियम है, अब मैं अब नियम से ही बताते चलूँगा। जैसे आप इकाई संख्या के देखिए, इकाई में कितना दिया हुआ है, एक, एक दिया हुआ है, तो इकाई एक है, मतलब जीरो से भाग नहीं, दो से भाग नहीं जाएगा, क्योंकि ये विषम संख्या है। <coughs> मैं वहाँ पे बताने में, विभाज्य में बताने में लिख, गलत लिख दिया हूँ थोड़ा सा, वहाँ पे थोड़ा सुधार कर सकते हैं। इकाई में क्या होना चाहिए, सम संख्या, जीरो चार छः आठ सम संख्या, तो इकाई में कितना है, ये विषम संख्या है, तो ये दो से भाग नहीं जाएगा। तीन से भाग करने के लिए क्या करते हैं, जोड़ते हैं इसको, एक और दो कितना हो गया तीन, तीन और एक क्या कितना हो गया चार, तो ये तीन से भी भाग नहीं जाएगा। और चार से, चार से अपने को जांच करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो संख्या दो से भाग जाएगा वो संख्या तीन से भाग जाता है। अब अगले पास आया पाँच, पाँच को हल करने के लिए मैं नियम बताया था, क्या बताया था, इकाई में क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए या पाँच होना चाहिए। तो यहाँ शून्य भी नहीं है, पाँच भी नहीं है, इसलिए भी पाँच से भी नहीं जाएगा। <clears throat> छः से भाग करना, छः से भी इसको हम लोग भाग नहीं कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि दो से नहीं गया, क्योंकि दो का गुणज है, जो दो से कटेगा वो संख्या ही छः से कटेगा, या तीन से कटेगा वो संख्या ही छः से कटेगा। तो दो से लेकर छः तक अगर आप लोग समझ जाएंगे तो बाकी आगे हल हो जाएगा। तो हम टोटल अभ्यास नहीं करते हैं, आपको बताया था दो, तीन और पाँच, लगभग उतनी में हमारा बहुत सारे सवाल हल हो जाते हैं। <coughs> ये हमारा जो सवाल है एक विशेष प्रकार का सवाल है, जिसे हम लोग सीधा डायरेक्ट हल कर सकते हैं इसको ग्यारह से। मतलब ये क्या है, वर्ग संख्या है, वर्ग संख्या मतलब ग्यारह का गुणा करेंगे ग्यारह से, सीधा जो भाग जाएगा तो ये ग्यारह से ही जाएगा। ग्यारह एकम ग्यारह, एक बचा, फिर ग्यारह एकम ग्यारह। इसको हम लोग को भी थोड़ा सा अभ्यास करना पड़ेगा और अभ्यास करके क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा माइंड में में बिठाना पड़ेगा। तो अपने पास कितना हो गया, ग्यारह एकम ग्यारह। तो एक सौ इक्कीस बराबर कितना हो गया, ग्यारह गुणित ग्यारह, जोड़ी बन गया इसका, इसलिए लिख दें यहाँ पे पूर्ण वर्ग है। अगला हम सवाल की तरफ चलते हैं। जैसे अपने पास दिया हुआ है दो सौ नवासी, दो सौ नवासी भी सेम दूसरे सवाल की तरह है, विशेष प्रकार के सवाल है। इनको हम नियम बताने से हल नहीं होगा, ये सीधा एक संख्या से हल होगा। और ट्राई करके देख लेते हैं, इकाई में दो नहीं है, नौ है तो दो से भाग नहीं जाएगा, तीन है ट्राई करके देखते हैं, आठ और नौ कितना होता है, सत्रह, सत्रह और दो कितना हो गया, उन्नीस, तीन का पहाड़ा में उन्नीस नहीं आता है इसलिए तीन से नहीं जाएगा, पाँच से भी नहीं जाएगा, ये सीधा जाएगा किससे, सत्रह से। और कितना बार जाएगा, सत्रह का सत्रह से ही। जैसे शुरू में बताया था वर्ग, <coughs> आप वर्ग को भी याद कर लेंगे तो इन सवालों में थोड़ा सा अब आसानी होगी, इसलिए कितना हो जाएगा सत्रह का सत्रह से, इसलिए हो गया दो सौ नवासी बराबर कितना हो जाएगा सत्रह गुणित सत्रह। ये क्या है, पूर्ण वर्ग है। हाँ, अब अगला हवाल सवाल हल करते हैं सात सौ उनतीस। <coughs> अब सात सौ उनतीस हल करते हैं, ये अब नियम में काम आएगा, जो बताए हो नियम आसानी होगा इसमें। लिख दिए सात सौ उनतीस। अब अपने पास इसको देखते हैं इकाई को, इकाई में कितना है, नौ है, सम संख्या नहीं है इसलिए इसको हम लोग दो से भाग नहीं करेंगे, तीन से ट्राई करते हैं। तीन से ट्राई करने के लिए क्या करते हैं, दी गई संख्याओं का योग करते हैं, योग करते हैं, सात और दो कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह और सात कितना हो जाएगा अठारह, तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे तो तीन का पहाड़ा में अठारह आता है, इसलिए इसको हम तीन से भाग करेंगे। तीन एक दूनी छः, एक हासिल बचा, तीन दूनी छः हो गया। <clears throat> और फिर बारह हो गया, एक हासिल को पहचान के तरीके लिख दिया हमें बारह, तो तीन चौके बारह, फिर तीन तिया नौ। <coughs> तो हमारा उत्तर कितना आ गया दो सौ तिरालीस। फिर कोशिश करना है अपने को, अगर एक बार तीन से नहीं गया हमको दो में फिर नहीं जाना, उससे आगे की ओर बढ़ना है। फिर इसको कोशिश करते हैं भाग करने का, तो फिर जोड़ेंगे इसको, चार और तीन कितना हो जाएगा सात, सात और दो नौ, तीन का पहाड़ा में आता है इसलिए इसको फिर हम लोग किससे भाग करेंगे, तीन से, तीन अठे चौबीस, तीन एकम तीन। फिर इसको जोड़ते हैं, आठ और एक नौ हो गया, फिर ये तीन से भाग जाएगा, तीन दूनी छः, हासिल बचा दो, हो गया इक्कीस, तो फिर तीन सते इक्कीस। फिर कोशिश करते हैं <clears throat> सात और दो नौ, फिर तीन से भाग जाएगा तो कितना हो जाएगा? नौ तिया सत्ताईस, तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से करेंगे तीन तिया नौ, फिर तीन एकम तीन। तो हमारा कितना बार आ गया? एक दो तीन चार पाँच छः। तो लिख देंगे सात सौ उनतीस बराबर तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन, एक दो तीन चार पाँच, ये हो गया छः। जोड़ी बनाए, जोड़ी बन गया तो लिख देंगे यहाँ पे पूर्ण वर्ग है।